News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। आइए रुक कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की खास खबरों की ओर। फर्रूखाबाद में बीजेपी नेता की गुंडई देखने को मिली है। बीजेपी मीडिया प्रभारी जिला पंचायत सदस्य के नामांकन में कलेक्ट्रेट आए हुए थे। इसी दौरान झंडा लगाने को लेकर विवाद हो गया, जिसके बाद बीजेपी मीडिया प्रभारी शिवांग रस्तोगी ने फतेहगढ़ कोतवाली इंचार्ज के साथ धक्का मुक्की कर दी। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसके बाद आरोपी शिवांग और अन्य लोगों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ललितपुर में ड्यूटी के दौरान पीठासीन अधिकारी की तबीयत बिगड़ गई। महरौनी बूथ संख्या 846 पर तैनात मनोज गिरी की पोलिंग बूथ पर अचानक तबीयत बिगड़ गई, जिसके बाद मौके पर मौजूद चुनाव प्रशासनिक अधिकारियों ने उन्हें तत्काल स्वास्थ्य केंद्र महरौनी में भर्ती कराया, जहां गंभीर हालत में उन्हें जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गया है। फिरोजाबाद जिले में बढ़ते कोरोना संक्रमित केसों को लेकर एक और जहां जिला प्रशासन ने लॉकडाउन लगाने का निर्णय लिया है, तो वहीं दूसरी ओर विकासखंड टूंडला में आज रविवार को लोगों की भारी भीड़ दिखाई दी। दरअसल त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर लोगों ने जो नामांकन किए थे उनके आज चुनाव चिन्ह लोगों को वितरित किए गए। इस दौरान फिरोजाबाद की ओर जाने वाले सर्विस रोड पर जाम की स्थिति बनी रही, तो वहीं दूसरी ओर विकासखंड टूंडला में प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह फेल नजर आई। संभल में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते प्रशासन की बेचैनी बढ़ने लगी है। हयातनगर थाने का पूरा स्टाफ कोरोना की जद में आ चुका है। यहां तैनात पूरे स्टाफ की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रशासन ने पूरे थाने को 48 घंटे के लिए सील कर दिया है। वहीं थाना परिसर को सैनिटाइज भी किया जा रहा है। संभल में कोरोना के ताजा आंकड़े की बात करें तो संभल में एक्टिव केसों की संख्या 631 पहुंच चुकी है, जबकि कोरोना के चलते इक्यावन लोगों की मौत भी हो चुकी है। कानपुर के मान्यवर कांशीराम हॉस्पिटल में भर्ती मरीज ने एक वीडियो वायरल कर सनसनी फैला दी है। वीडियो में कोविड मरीज खराब स्वास्थ्य व्यवस्थाओं का खुलासा करते हुए नजर आ रहा है। कोविड मरीज ने सरकारी अस्पताल पर गंभीर आरोप लगाए हैं। वीडियो में दिख रहे मरीज परीक्षित गुप्ता ने बताया है कि अस्पताल में बंधक जैसे हालात हैं। अस्पताल में ना तो सही से इलाज मिल रहा है और ना ही उन्हें घर जाने दिया जा रहा है। गुप्ता ने कहा कि वो जिंदा रहना चाहता है, इसलिए उसे यहां से जाने दिया जाए। वो कर्ज लेकर अपना इलाज खुद करवा लेगा। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद अस्पताल प्रशासन के बीच हड़कंप मच गया। आनन फानन में भर्ती मरीजों के मोबाइल फोन तक छीन लिए गए। फिरोजाबाद पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। बीती रात मुखबिर की सूचना पर एसओजी टीम और थाना पुलिस की संयुक्त टीम ने 20 पेटी हरियाणा की देशी शराब के साथ चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से पुलिस ने तीन कार और एक बाइक बरामद की है। अनुमान लगाया जा रहा है कि यह शराब त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में प्रयोग के लिए लाई गई थी। महराजगंज में कल दूसरे चरण में होने वाले पंचायत चुनाव मतदान के लिए पोलिंग पार्टियां आज रवाना कर दी गई हैं। शांतिपूर्ण मतदान संपन्न कराने के लिए सभी मतदान केंद्रों सहित जनपद से सटी भारत नेपाल सीमा पर सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हैं। इसके साथ ही नेपाल सीमा के नो मैंस लैंड पर सुरक्षा एजेंसियों द्वारा पैदल गश्त एवं हर आने वाले वाहनों की सघन तलाशी की जा रही है।
बदायूं जिले में पंचायत चुनाव के लिए सोमवार यानी कल मतदान होगा। आज पोलिंग पार्टियां रवाना हो चुकी हैं। जिलाधिकारी और एसएसपी ने पोलिंग पार्टी की रवानगी स्थलों पर पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस बार जिले में जिला पंचायत की इक्यावन, वीडीसी की बारह सौ इकसठ, प्रधान पद की एक हजार सैंतीस, ग्राम पंचायत सदस्य पद की बारह हजार आठ सौ इकसठ सीटों के लिए मतदान होगा, जिसमें उन्नीस लाख उनतालीस हजार सात सौ अस्सी मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। फिरोजाबाद में एक मनचले युवक को फोन पर इश्क लड़ाना उस समय महंगा पड़ गया जब युवक को महिला ने फोन पर मिलने बुला लिया। तभी महिला के परिजनों ने युवक को पकड़ लिया और भीड़ ने खंबे से बांधकर जमकर पिटाई कर दी। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को आजाद कराया और बाद में पुलिस युवक को अपने साथ थाने ले गई। महराजगंज जनपद में 19 अप्रैल को दूसरे चरण में होने वाले पंचायत चुनाव को देखते हुए भारत नेपाल सीमा पर सतर्कता बढ़ा दी गई है। अराजक एवं देश विरोधी तत्वों को रोकने के लिए प्रशासन, एसएसबी पुलिस सहित अन्य सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट पर हैं। शांतिपूर्ण मतदान संपन्न कराने के लिए सीमा पर मौजूद सभी सुरक्षा एजेंसियां संयुक्त रूप से नो मैंस लैंड क्षेत्र में गश्त कर रही हैं, जिससे चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से हो सके। गोरखपुर में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आज रविवार को कंप्लीट लॉकडाउन का अभियान चलाया गया, जिसमें पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद दिखा। एक दिन के संपूर्ण लॉकडाउन का सड़कों पर खासा असर दिखा। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक दिनेश कुमार पी ने सख्त निर्देश दिए हैं कि किसी भी सर्किल के अंतर्गत बेवजह सड़कों पर कोई भी आम जनमानस दिखाई नहीं देना चाहिए। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।